ताद आश्य कपड़ान वेल्कम टू गोल्डिस्टेस्ट फुल किछन आज जो हम रेसिपी लेकर आए हैं आपके लिए वह है उपमा लेकिन नेज्ट कोकॉनट के साथ और थोड़ा मीठा तो हलवा भी नहीं कहसकते आप उसको यह उपमा लेकिन तो ख़़गाना नहीं सकते ह आप खाएंगे ट्राइ करेंगे तब ही पता चलेगा यह देखिए सबसे पहले मैं बताओं आपको मैंने वन फोर्थ कप सूजी ली है पहले सबसे कम इंग्रेडियंट से ही आप ट्राइ करें यानि आप अगर घर में बना रहे हैं आपको अपना अपना टेस्ट होता है आपक कप से ही आप शुरू कीजिए और दो पिंच यानि वन फोर्थ टी स्पून मैंने नमक लिया है जो हमारा बहुत कम डलने वाला है ऐसे ही टू पिंच के करीब ही मैंने ये राई ली है बहुत कम डालेंगे ये भी हम 10 से 12 मैंने काजू के पीस लिये है एक टेबल स्पून मैं दिखें और जड़ा सा पानी डालके उसको मिकसी में चला लिया है और ये है आधाक तो आप कम जाद अपने सब से कर सकते हैं तो आईए स्टार्ट करते हैं ये बढ़ी आसी रेसिपी हेल्दी ब्रिकफास्ट है ये पैन को हमने गरम कर लिया है इसमें हमने सूजी को डाल ल करेंगे हलके हाथ से ऐसे चलाते वे बिल्कुल इसका कलर भी चेंज ना हो और आप यहां इसको हलका से ऐसे ऐसे फिंगर पे जड़ा से गीला करके ऐसे लगा के देखें तो कच्छा खाने में लगता है और जब आप दुबारा हलका भुनने के बाद इसको देखते हैं तो को खाने से ही पता लाए फाला जाता है इतना सा एक पिंच खाने से लग जाता कि यह भून कर लेंगे क्योंकि सूजी का अगर हमने कड़ाई में छोड़ दिया ना तो वह जल जाएगी तो हम इसको इस प्लेट में निकाल लेंगे जैसी हलका गरम हो हम उसमें इकाज़ी के टीसेज डाल दिए इनको हम भूनेंगे रोस्ट करेंगे और वह भी स्लोग गैस पर हलका इनका हलके ब्राउन हो जाएँ तब तक हम इनको लगातार चलाते वे रोस्ट करेंगे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीजिए, शेर कीजिए अपने फैमली फ्रेंज में, बेल इकन प्रेस कीजिए ताकि मेरी लेटस्ट अप्डेट्स आप तक पहुंस सकें अगर मेरी चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर किया कीजिए, तो देखिए ऐसे हम हलका हलका चलाते वे, इनको अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं, और यकीन मानिए ये बहुत टेस्टी काजू लेते हैं, कुछ उस तरह का, थोड़ा सा रेडिश हो गया है, अब हम इनको एक अलग बाउल में निकाल लेंगे, प्लेट में निकाल लेंगे, काजू देखिए कुछ इस तरह के हो गया है, हमने निकाल लिया है इनको बाउल में, और ये घी अलरडी में है, थोड़ बहुत ज्यादा हमें नहीं डालनी है क्योंकि थोड़ा स्वीट बनने वाला है अब हम डालेंगे इसमें इस सूजी गैस को बिल्कुल धीमा रखेंगे साथ ही डालेंगी ये कोकनाट उनकों मिक्स करेंगे अच्छों से बहुत टेस्टी लगेगा यो बहुत यह लेगा इसमें हम इसी तने डाल रहे हैं ये शुगर चीनी इसको भी इसके से मिक्स करेंगे सूजी हमारी अल्रेडी बुनी हुली है वह हमें एक सकीन ही करना है और यह वन पूर ती स्पोन हम डालेंगे इसमें नमक इसको mix करेंगे flame हमारी slow है और यहां मैं आपको दिखाऊं यह मैंने पानी लिया है 1 फोर्थ कप हमने सूजी ली थी तो 1 कप पानी है जिस grinder में मैंने coconut को grind किया था उसी में डाल के मैंने इसको निकाल लिया है इसलिए color पानी का ऐसा है तो यह इसमें जाल देंगे हम बिल्कुल slow gas पर और इसको जल्दी से चलाएंगे mix करेंगे इसको लगातार चलाते रहेंगे थोड़ा gas की flame को बढ़ा देंगे और यह देखे कितना बढ़िया यह लग रहा है white white color और इसमें फ्रेश नारियल का टेस्ट बहुत अच्छा आता है हाँ आप नारियल चाहें तो उसका काला छिलका निकालकर उसको ग्रेट भी कर सकते हैं अगर आप निकसी में चलाना नहीं चाहतें खुड़ा पानी डालके वैसे आसानी से चल जाता है तो ग्रेट भी कर सकते हैं और इसकी क्वांटिटी भी आप कम जादा कर सकते हैं जितनी सूजी है उतना ही कोकोनट भी ले सकते हैं तो देखें इसको हमने चला दिया है बबल जाने लगे हैं गैस को धिमा करते हैं और इसको ढखकर कुछ देट के लिए पकाते हैं येड़ मिनट के करीब हो गया है तो आईए इसको चेक कर लेते हैं और ये देखें बहुत अच्छे से ये बन गया है इसको मिक्स कर लेंगे तो परफेक्ट पानी परफेक्ट सॉफनश और बहुत अच्छा यहां पर मैं थोड़ा सदे के 2 टेबिल स्पून में से भी हमारा गी नहीं लगा है मार्केट में गी ज़्यादा डालते हैं यहां भी मैं केवल एक चम्मच गी और एड़ कर रही हूं और इसको अच्छे से मिक्स करते हैं और यहां पर हम थोड़े से काजू इसमें डालते हैं कुछ काजू गार्णिश के लिए रखेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हैं और यह हमारा यमी से लगने वाला उपमा बन कर तयार है जरूर ट्राइ कीजिएगा थैंक यू सो मच प्लेटिंग करते हैं और यह देखिए हमने यह उपमा तयार कर लिया है यह इस कटोडी में डालके हमने इसको उल्टा कर दिया और शेप कुछ इस तरह की आ गई है इसको अब हम डेकोरेट करेंगे कुछ काजू से और यह यमी सा उपमा तयार है थैंक यू सो मच फो वाचिंग मैं रसिपी जरूर को ट्राइ कीजिगा लग रहा है ना तैंटिंग और इधर मैं दिखा हूँ आपको यह कितना सॉफ्ट है देखें बिल्कुल सॉफ्ट है एक दम उपमा यह देखें यह दो लोगों के लिए काफी है और यह देखें इतना कढ़ाई में बच गया है और एक कटोरी मैंने एक गया है